नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study GK पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए सभी exam के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक टॉपिक का नाम है भारत की जनगणना 2011, जिसे कि हम सेंसस ऑफ इंडिया भी बोलते हैं। इस टॉपिक से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, आपको बताना चाहता हूँ कि जितने भी इंपॉर्टेंट पार्ट बनते हैं ना भारत की जनगणना से जुड़े हुए, वो सब कुछ मैं आपको करवा दूंगा। जैसे कि भारत की जनगणना 2011, इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ। 2021 की जनगणना जो कि अभी हुई नहीं है, इसके बारे में भी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा। और उसके बाद जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक बनते हैं ना जनगणना के अंदर, जैसे जनसंख्या वाला पार्ट हो गया, उसके बाद इसके अंदर आता है जनसंख्या घनत्व आता है, ये भी आपको कंप्लीट करवाऊंगा। जनसंख्या दशकीय वृद्धि, ये भी आपको बताऊंगा। मतलब बिल्कुल ऑर्डर वाइज आपको पढ़ाने वाला हूं ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना रहे, ठीक है। और लास्ट में ना मैं आपको हंड्रेड प्लस MCQ भी करवाने वाला हूँ। मतलब ये एक वीडियो ना आपका ये पूरा टॉपिक कंप्लीट कर देगी। पूरा वीडियो आपने एंड तक देखना है, ठीक है, ताकि ताकि आपको एक भी क्वेश्चन आपका ना एग्जाम में छूटे ना। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको थ्योरी से समझाता हूँ। तो हम पढ़ रहे हैं भारत की जनगणना 2011, यानी कि सेंसस ऑफ इंडिया 2011। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि जनगणना होता क्या है। जनगणना किसी देश या किसी क्षेत्र में लोगों के बारे में जानकारी एकत्र करना और उसे रिकॉर्ड करना कहलाता है। जनगणना जनगणना अधिनियम 1948 के प्रावधानों के तहत की जाती है और भारत में यह हर 10 साल में आयोजित होती है जनगणना। ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन 2021 वाला डिले चल रहा है क्योंकि आप सभी को पता है दो हज़ार इक्कीस, बीस इक्कीस में जो कोविड आया था उसके कारण ये डिले चल रहा है। भारत में जनगणना की शुरुआत 1872 में मेयो के कार्यकाल में हुई थी। तो एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया कि भारत में जनगणना की शुरुआत कब हुई थी। आप बोलोगे 1872 में किसके कार्यकाल में? मेयो के कार्यकाल में। भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत 1881 में रिपन के कार्यकाल में हुई थी। अगर पूछा जाए कि नियमित जनगणना की शुरुआत कब हुई थी, ये हुई थी 1881 में रिपन के कार्यकाल में। तो चलिए आगे देखते हैं। किसी भारतीय शहर की पहली पूर्ण जनगणना 1830 में हेनरी वॉल्टर द्वारा आयोजित की गई थी। भारत में जनगणना के इतिहास में हेनरी वॉल्टर को जनगणना का जनक कहा जाता है। उन्होंने साल 1830 में ढाका में पहली पूर्ण जनगणना की थी। आपको पता है ना कि पहले भारत बांग्लादेश एक ही हुआ करता था, ठीक है। तो 1830 में ढाका में पहली पूर्ण जनगणना हुई थी, हेनरी वॉल्टर ने कराया था और इसी को हेनरी, इसलिए हेनरी वॉल्टर को ना जनगणना का जनक कहा जाता है भारत में। आगे अगर हम देखें, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्वीडन 1749 में पहली बार आधुनिक विश्व में जनगणना कराने वाला देश है और अमेरिका 1790 में दशकीय जनगणना की शुरुआत करने वाला पहला देश है। मतलब जनगणना कराने वाला जो पहला देश है ना आधुनिक विश्व में, वो तो स्वीडन है, लेकिन दशकीय जनगणना जो कि 10 साल में एक बार जनगणना होती है, इसकी शुरुआत करने वाला जो देश है वो है अमेरिका, जिसने 1790 में किया था। आगे अगर हम देखें, भारत के संविधान के अनुच्छेद 246 के तहत जनगणना जो है ये संघ का विषय है। यह संविधान की सातवीं अनुसूची के क्रमांक 69 में सूचीबद्ध है।
ये आपको ध्यान रखना है किसका विषय है, ये संघ का विषय है। इसी के साथ एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि जनगणना जो होता है भारत में कौन करवाता है, गृह मंत्रालय करवाता है। ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। अब हम अब हम 2011 की जो जनगणना हुई है इससे संबंधित जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं ना वो हम डिस्कस कर लेते हैं। 2011 जनगणना की बात हो रही है। 2011 की जनगणना भारत की पंद्रहवीं जनगणना और स्वतंत्र भारत की सातवीं जनगणना थी। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि 2011 में जनगणना हुई है, ये भारत की कौन सी नंबर की जनगणना है, तो पंद्रहवें नंबर की जनगणना है। लेकिन अगर उन्होंने आगे वर्ड यूज़ कर लिया कि स्वतंत्र भारत की कौन सी जनगणना थी, तो सातवें नंबर की थी, ये आपको याद रखना है। और 2011 के जो जनगणना का शुभंकर था यानी कि मैस्कॉट था, वो था प्रगणक शिक्षिका। ये आप फोटो देख रहे हो, ये है जनगणना 2011 की जो जनगणना हुई थी उसकी शुभंकर प्रगणक शिक्षिका। 2 फरवरी 2011 को केंद्रीय गृह मंत्री पी चिदम्बरम ने इस शुभंकर का अनावरण किया था। मतलब आपको ये पता लग गया ना कि देखो गृह मंत्रालय जो होता है ये जनगणना करवाता है, और 2011 में जब जनगणना हुई थी उस समय गृह मंत्री कौन थे, पी चिदम्बरम जी थे। आगे हम देखते हैं 2011 जनगणना से संबंधित कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट। इसका जो आदर्श वाक्य था यानी कि मोटो था, ये भी आपको पता होना चाहिए, हमारी जनगणना हमारा भविष्य है। इंग्लिश में बोलेंगे आवर सेंसस आवर फ्यूचर, ये आपको याद रखना है। 2011 की जनगणना के समय जो जन-, जनगणना आयुक्त थे उनका नाम था डॉक्टर सी चंद्रमौली, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। 2011 की जनगणना की जो अनुमानित लागत थी वो 2200 करोड़ रुपए थी। भारत की जनगणना 2011 जो है कितने चरणों में आयोजित की गई थी, एग्जाम में पूछा जाता है, दो चरणों में आयोजित की गई थी। और एक और क्वेश्चन एसएससी में पूछा गया था कि 2011 की जनगणना में जनसंख्या गणना के दौरान कितने प्रश्न पूछे गए थे, आप बोलोगे उनतीस प्रश्न यानी 29 प्रश्न पूछे गए थे। ये सभी के सभी पॉइंट जो मैंने आपके सामने लिखे हैं ना, ये अपने आप में क्वेश्चन भी हैं जो कि प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। देखो फ्रेंड्स, मैं आपके लिए ऐसा कॉन्टेंट लेकर आया हूँ कि जिसको आप पढ़ने के बाद ना आपका ये पूरा का पूरा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, और एग्जाम में आपको डायरेक्टली क्वेश्चन इसे देखने को मिलने वाले हैं। और फ्रेंड्स, हम 2021 की जो जनगणना है इसके बारे में देख लेते हैं। आप सभी को पता है कि 2021 की जनगणना में डिले चल रहा है, लेकिन इसको हम देख लेते हैं इसके बारे में जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है। 2021 की जनगणना जो है 16 भाषाओं में होगी, ये आपको याद रखना है। मृत्युंजय कुमार नारायण भारत के वर्तमान जनगणना आयुक्त हैं, ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। आदर्श वाक्य है जन भागीदारी में से जन कल्याण। 2021 की जनगणना भारत में पहली बार डिजिटल जनगणना होगी। और इसी के साथ आपको बताना चाहता हूँ ये देश की सोलहवीं जनगणना होगी और स्वतंत्र भारत की आठवीं जनगणना होगी। ये पॉइंट भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और जनगणना आयुक्त का नाम भी आपको पता होना चाहिए, मृत्युंजय कुमार नारायण। आगे हम देख लेते हैं भारत और दुनिया में जनसंख्या वृद्धि से जुड़ी कुछ खास बातें, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। इसमें से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है और जो स्टार्टिंग के जो मैंने तीन पॉइंट लिखे हैं ना, इसमें से आप डन मानिए क्वेश्चन आ रहा है एग्जाम में, ठीक है। तो भारत में जनसंख्या वृद्धि दर सबसे ज़्यादा 1961 से 1971 के दशक में थी, जब यह 24.
परसेंट रही थी। यह भारत का एकमात्र ऐसा दशक था जब जनसंख्या वृद्धि दर 20 प्रतिशत से ज़्यादा रही थी। तो एग्जाम में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यही पूछा जाता है, बताओ भारत में जनसंख्या वृद्धि दर किस दशक में सबसे ज़्यादा थी? तो आप बोलोगे 1961 से 1971 के दशक में। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट आप देखिए, भारत में जनसंख्या विस्फोट की अवधि 1951 से 1981 के दशक में थी। इस दौरान दौरान मृत्यु दर तेज़ी से कम हुई लेकिन प्रजनन दर ज़्यादा रही। तो आपसे पूछा जाएगा बताओ जनसंख्या विस्फोट की अवधि कौन सी है? 1951 से 1981 तक। आगे है केंद्र शासित प्रदेश दादरा और नगर हवेली में 2001 से 2021 के बीच सबसे ज़्यादा दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर रही थी। इस दौरान यहाँ की जनसंख्या 55.88 परसेंट बढ़ी थी। आगे हम देखते हैं जनसंख्या घनत्व 325 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से बढ़कर तीन सौ थ्री एटी टू व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर हो गया। लिंग अनुपात जो है नाइनटीन नाइन थर्टी थ्री से बढ़कर नाइन फोर्टी थ्री हो गया। मतलब ये बात हो रही है, कंपैरिजन हो रही है 2001 से 2011 की, ठीक है। तो 2011 में जो लिंग अनुपात था वो कितना हो गया, 943 हो गया। 2001 में कितना था, 933 था। उसी प्रकार जो प्रति व्यक्ति, जो प्रति वर्ग किलोमीटर में जो व्यक्ति हैं उनकी संख्या 382 हो गई है 2011 की जनगणना के अनुसार। ये भी एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाता है। इसी के साथ जो शिशु लिंग अनुपात है 927 से घटकर नाइन नौ सौ उन्नीस हो गया, ठीक है। आगे हम देखते हैं जनगणना 2011 के अनुसार देश में अनुसूचित जाति यानी कि एससी के व्यक्तियों की कुल संख्या बीस दशमलव एक चार करोड़ है, जो देश की कुल जनसंख्या का 16.6 परसेंट है। 2011 में अनुसूचित जातियों में लिंग अनुपात 945 है। आगे हम देखते हैं 2001 से 2011 के दौरान देश में जो अनुसूचित जाति की जो दशकीय वृद्धि दर है वो है 20.8 परसेंट। ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे अगर हम देखें 2011 की जनगणना के अनुसार देश में जो अनुसूचित जनजाति है यानी कि एसटी हैं के व्यक्तियों की कुल संख्या टेन दस दशमलव चार तीन करोड़ हैं, जो देश की कुल जनसंख्या का 8.6 परसेंट है, ठीक है। ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। और 2011 में अनुसूचित जनजातियों का लिंग अनुपात कितना है, 990। ये भी एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाता है। 2001 से 2011 के दौरान देश में अनुसूचित जनजातियों की दशकीय वृद्धि दर 23.7 परसेंट रही है। जनगणना 2011 के अनुसार देश की कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या 31.2 परसेंट है, जबकि ग्रामीण जनसंख्या 68.8 परसेंट है। ये सभी फैक्ट आपको ध्यान रखने हैं। तो देखिए फ्रेंड, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो मैंने आपको पढ़ा दिया, ठीक है। और आपको बताना चाहता हूँ, अब हम टॉपिक वाइज डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे जनसंख्या के बारे में, ठीक है। भारत की जनसंख्या में जो हमारा पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट ये आता है कि 2011 की जनगणना के अनुसार जो भारत की कुल जनसंख्या है ना वो कितनी है, वो है हमारी 121 करोड़ eight lakh fifty four thousand nine seventy seven, ठीक है। 121 करोड़ आठ लाख चौवन हज़ार नौ सौ सतहत्तर है। जिसमें कि अगर हम बात करें पुरुष यानी कि मेल कितने हैं, तो मेल है इसमें sixty two crore thirty two lakh seventy thousand two hundred fifty eight. और एवं अगर हम महिलाओं की बात करें तो महिलाएं कितनी हैं इसमें, महिलाएं हैं fifty eight crore seventy five lakh eighty four thousand seven hundred nineteen. मतलब कि टोटल जनसंख्या में जो पुरुष हैं वो हैं fifty one point four seven percent और महिलाएं कितनी हैं forty eight point five three percent. आगे अगर हम बात करें 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जो कुल जनसंख्या है विश्व की कुल जनसंख्या का 17.5 परसेंट है। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। आगे हम देख लेते हैं राज्यों को समझते हैं, ठीक है। तो भारत की जो सर्वाधिक जनसंख्या वाले टॉप तीन राज्य हैं वो हम देख लेते हैं। एग्जाम में ऐसे ही पूछा जा सकता है कि बताओ भारत का सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है, तब आप बोलोगे उत्तर प्रदेश है, ठीक है, नंबर वन पे। अब यहाँ पे मैंने आपको ना ऑर्डर बता दिया, कभी-कभी एग्जाम में ना ऑर्डर भी दे देते हैं, बताओ कि जो जनसंख्या वाले जो टॉप तीन राज्य हैं वो कौन-कौन से हैं, तो इसलिए मैं आपको टॉप तीन बता रहा हूँ साथ-साथ में, ठीक है। अब पहले नंबर पे कौन है वो तो डायरेक्टली एग्जाम में पूछा ही जाता है। तो भारत में सर्वाधिक जनसंख्या वाले जो टॉप तीन राज्य हैं वो देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश का नंबर एक पे स्थान है, उसके बाद महाराष्ट्र का नंबर आता है, फिर तीसरे नंबर पे बिहार आता है। इसके बाद अगर हम देखें भारत के न्यूनतम जनसंख्या वाले टॉप तीन राज्य, तो सबसे कम जनसंख्या किसकी है, सिक्किम की सबसे कम है, ठीक है। अब ये बढ़ता हुआ क्रम है ना, तो सिक्किम की सबसे कम है, फिर मिजोरम आता है, फिर अरुणाचल प्रदेश आता है। मतलब कि एग्जाम्पल के लिए समझाता हूँ कि अगर सिक्किम की जनसंख्या कितनी है यहाँ पे, सपोज सिक्किम की जनसंख्या यहाँ पे पचास है, ठीक है, सबसे कम, फिर कि मिजोरम कितनी होगी, साठ होगी, अरुणाचल प्रदेश की कितनी होगी, सत्तर होगी। मतलब ये बढ़ता हुआ क्रम है, इसलिए सिक्किम ना सबसे कम है। ये आपको ध्यान रखना, ये मैंने आपको बस एग्जाम्पल देने के लिए समझाया कि बढ़ता हुआ क्रम में हम कैसे ऑर्डर को अरेंज करते हैं। आई होप आपको पता लग गया सर्वाधिक जनसंख्या वाला जो राज्य है वो उत्तर प्रदेश है और न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य सिक्किम है। डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं केंद्र शासित प्रदेश की। तो आपको बताना चाहता हूँ भारत के सर्वाधिक जनसंख्या वाले जो टॉप तीन केंद्र शासित प्रदेश हैं वो देख लेते हैं। तो देखिए दिल्ली, अगर हम बात करें दिल्ली की, दिल्ली की जो जनसंख्या है सबसे ज़्यादा है, ठीक है। उसके बाद पुदुचेरी आता है, फिर चंडीगढ़ आता है। उसके बाद अगर हम बात करें कि भारत का न्यूनतम जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, लक्षद्वीप। सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ पर है, दिल्ली में। इसको आप नोट डाउन करिए। सबसे कम जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, लक्षद्वीप। आई होप आपको ये सभी के सभी जो चार पॉइंट मैंने इंपॉर्टेंट बताए ना, अच्छे से समझ में आ गए होंगे। डायरेक्टली इसमें से क्वेश्चन आपके एग्जाम में ज़रूर मिलेगा। अब हम बात कर लेते हैं जिलों के बारे में। तो आपको बताना चाहता हूँ भारत का जो सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है ना, वो महाराष्ट्र का थाना है, ठीक है, थाने है, ये आपको याद रखना है। और इसी के साथ जो भारत का न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला है ना, अरुणाचल प्रदेश का दिबांग घाटी है। आई होप आपको ये दोनों पॉइंट भी बहुत अच्छे से पता लग गया। अब हम बात कर लेते हैं शहर की। तो भारत का जो सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर है मुंबई का, महाराष्ट्र का मुंबई शहर है सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर, और न्यूनतम जनसंख्या वाला शहर है पंजाब का कपूरथला। देखो फ्रेंड्स, ये जो पंजाब का कपूरथला जो कि मैंने आपको बताया भारत का न्यूनतम जनसंख्या वाला शहर है, एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है, किसी भी बुक में आपको देखने को नहीं मिलेंगे ये पॉइंट्स जो मैंने आपके लिए यहाँ पे लिखे हैं।
अब हम बात कर लेते हैं जनसंख्या घनत्व, ठीक है। जनसंख्या घनत्व पहले समझते हैं होता क्या है। जनसंख्या घनत्व को हम पॉपुलेशन डेंसिटी भी बोलते हैं। जनसंख्या घनत्व का मतलब है प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या। जनसंख्या घनत्व का फॉर्मूला होता है कुल जनसंख्या को जब आप डिवाइड करोगे कुल क्षेत्रफल से तो आपके पास जनसंख्या घनत्व यानी कि पॉपुलेशन डेंसिटी आ जाएगा। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि 2011 में भारत का जनसंख्या घनत्व कितना था, 382, तीन सौ बयासी प्रति, तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। अब हम जान लेते हैं राज्यों के बारे में कि राज्यों की जनसंख्या घनत्व क्या क्या है। बिल्कुल ऑर्डर वाइज हम समझ रहे हैं, ठीक है। और इसके बाद ना आपको मैं जनसंख्या दशकीय वृद्धि भी कराने वाला हूँ, ठीक है। तो भारत के सर्वाधिक जनसंख्या वाले घनत्व वाले टॉप तीन राज्य हैं वो देख लेते हैं। बिहार, ठीक है, नंबर एक पे है, 1106 इसका जनसंख्या घनत्व है। फिर पश्चिम बंगाल का नंबर आता है, फिर केरल का नंबर आता है। मतलब अगर आपसे पूछा जाए कि भारत में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है, बिहार है। और भारत का जो न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है वो कौन सा है, अरुणाचल प्रदेश। कितना है यहाँ पे, 17। आई होप आपको चीज़ क्लियर होगी। इसके बाद मिजोरम का नंबर आता है, फिर सिक्किम का आता है। मतलब सबसे न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है अरुणाचल प्रदेश, सबसे ज़्यादा कौन सा है, बिहार। अब हम देख लेते हैं जनसंख्या दशकीय वृद्धि के बारे में, ठीक है। तो जनसंख्या दशकीय वृद्धि समझते हैं हम। जनसंख्या में वार्षिक वृद्धि दर 1.97 से घटकर 1.64 परसेंट हो गई है। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि बताओ कि जनसंख्या जो जनगणना 2011 हुई है इसमें जो जनसंख्या की वार्षिक वृद्धि है वो कितनी हो गई है, 1.64 परसेंट। ये आपको वैल्यू याद रखनी है। जबकि दशकीय वृद्धि दर 21.54 परसेंट से घटकर 17.7 परसेंट हो गई है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि बताओ जनसंख्या में जो वार्षिक वृद्धि दर है, मतलब जो वार्षिक वृद्धि दर तो 1.64 परसेंट मैंने आपको बता दिया, लेकिन दशकीय वृद्धि दर पूछा जाए तो 17.7 परसेंट है। ये भी आपको दोनों ध्यान रखने हैं। नागालैंड की दशकीय वृद्धि दर जो है ऋणात्मक है, कितनी, माइनस ज़ीरो पॉइंट सिक्स परसेंट, ठीक है। अब हम राज्यों की बात कर लेते हैं। तो भारत में सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाले जो टॉप तीन राज्य हैं वो देख लेते हैं। मेघालय नंबर एक पे आता है, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश नंबर टू पे, बिहार नंबर तीन पर। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि भारत के सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला राज्य कौन सा है नंबर एक पे, तो मेघालय है। दूसरे नंबर पे हम बात करते हैं भारत के न्यूनतम दशकीय वृद्धि वाले टॉप तीन राज्य हैं, ठीक है। तो नागालैंड है, ठीक है, नंबर एक पे, जिसमें आप ये देख सकते हो माइनस में है इसका ज़ीरो पॉइंट फोर सेवन माइनस में। तो एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भारत का जो न्यूनतम दशकीय वृद्धि वाला राज्य है वो कौन सा है, नागालैंड। इसके बाद केरल आता है, फिर गोवा आता है। आई होप आपको ये चीज़ भी क्लियर हो गई। अब हम केंद्र शासित प्रदेश देख लेते हैं जनसंख्या दशकीय वृद्धि में। तो आपको बताना चाहता हूँ भारत के सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाले जो टॉप तीन केंद्र शासित प्रदेश हैं वो हैं दादरा नगर हवेली, नंबर एक पे, नंबर टू पे दमन दीव और नंबर तीन पे पुडुचेरी। तो एग्जाम में डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भारत के सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला जो केंद्र शासित प्रदेश है वो कौन सा है? दादरा नगर हवेली। देखिए फ्रेंड्स, नंबर वन पे कौन है ना, ये एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको जो पहले वाला है ना वो आपको मैं बहुत अच्छे से स्पेसिफाई करवा रहा हूँ। उसके बाद अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि भारत का न्यूनतम दशकीय वृद्धि वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, तो वो है लक्षद्वीप। ये दोनों क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं। आगे हम जिले की बात कर लेते हैं। तो जिले में सबसे पहले हम ये देखेंगे कि भारत का सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला जिला कौन सा है। दशकीय वृद्धि, सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला जो जिला है वो है अरुणाचल प्रदेश का कुरुंग कुमे, जिसका दशकीय वृद्धि दर कितना है? 111%, ठीक है। एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाएगा आपसे। उसके बाद है भारत का सर्वाधिक न्यूनतम दशकीय वृद्धि वाला राज्य, वो है नागालैंड का लॉन्गलैंग। आई होप आपको ये पॉइंट भी बहुत अच्छे से क्लियर हो गया। अब हम ना लिंग अनुपात देख लेते हैं, जिसको हम सेक्स रेशो भी बोलते हैं। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि लिंग अनुपात होता क्या है, यानी कि सेक्स रेशो क्या होता है। प्रति 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या को हम कहते हैं लिंग अनुपात, यानी कि सेक्स रेशो। तो भारत का जो लिंग अनुपात है ना, 933 से बढ़कर कितना हो गया है, 943 हो गया है जनगणना 2011 में। आई होप आपको पता लग गया कि भारत का लिंग अनुपात कितना है और लिंग अनुपात क्या होता है वो भी मैंने आपको बता दिया। अब हम बात करते हैं राज्यों के लिंग अनुपात के बारे में। तो भारत के सर्वाधिक लिंग अनुपात वाले जो टॉप तीन राज्य हैं वो देख लेते हैं। नंबर वन पे केरल आता है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, जिसका लिंग अनुपात 1084 है। दूसरे नंबर पे तमिलनाडु, तीसरे नंबर पे आता है आंध्र प्रदेश, ठीक है। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि भारत का सर्वाधिक लिंग अनुपात वाला राज्य कौन सा है, तो आप बोलोगे केरल है। अब हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो हम समझते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है भारत के न्यूनतम लिंग अनुपात वाले टॉप तीन राज्य। देखो हरियाणा का जो लिंग अनुपात है ना सबसे कम है, कितना है? 879, ठीक है। और देखो बढ़ता हुआ क्रम है ना, तो 879 सबसे कम किसका? हरियाणा का। फिर आता है जम्मू कश्मीर का 889। देखो मैंने जम्मू कश्मीर को राज्य की श्रेणी में इसलिए डाला क्योंकि 2011 में जब जनगणना हुई थी ना, उस टाइम जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश नहीं था, उस टाइम राज्य था, इसलिए जम्मू कश्मीर को इसमें डाला गया है, ठीक है। और सिक्किम का लिंग अनुपात कितना है? 890। देखो टॉप तीन तो आपको पता होना ही चाहिए, ठीक है, लेकिन नंबर एक पे कौन है, ये तो एग्जाम का ना फेवरेट क्वेश्चन है, इसमें से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का सर्वाधिक लिंग अनुपात वाला राज्य है केरल और न्यूनतम लिंग अनुपात वाला राज्य कौन सा है? हरियाणा। आई होप आपको ये चीज़ भी क्लियर हो गई। अब हम बात कर लेते हैं केंद्र शासित प्रदेश की, ठीक है, किसकी? केंद्र शासित प्रदेश की हम बात कर लेते हैं। तो सर्वाधिक लिंग अनुपात वाला जो केंद्र शासित प्रदेश है वो पुदुचेरी है, 1037, ठीक है, डबल स्टार मार्क कर लीजिए। और इसी के साथ न्यूनतम लिंग अनुपात वाला जो केंद्र शासित प्रदेश है वो दमन और दीव है, कितना यहाँ का लिंग अनुपात? 618। जिले की बात कर लेते हैं, सर्वाधिक लिंग अनुपात वाला जिला पुडुचेरी का माहे है और न्यूनतम लिंग अनुपात वाला जिला दमन है।
आई होप आपके सारे के सारे पॉइंट्स क्लियर हो रहे हैं जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। अब हम बात कर लेते हैं शिशु लिंग अनुपात, ठीक है। जीरो से छः वर्ष की आयु के बच्चों को शिशु कहा जाता है, तो हम इनको शिशु लिंग अनुपात देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि शिशु लिंग अनुपात यानी कि बाल लिंग अनुपात क्या होता है। जीरो से छः आयु वर्ग के प्रति हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जो लिंग अनुपात है प्रति 1000 पुरुषों पर 919 महिलाएं थी, ठीक है। एसएससी में 914 दिया होता है, इसलिए मैंने आपको दोनों पॉइंट्स बता दिए, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जो लिंग अनुपात है 919 है। एसएससी एग्जाम में 914 को सही माना जाता है, तो अगर आपको एग्जाम में 914 दिया हो तो 914 पे आप सही मार्क करके आओगे। आगे अगर हम देखें सर्वाधिक शिशु लिंग अनुपात वाले जो टॉप तीन राज्य हैं वो देख लेते हैं। अरुणाचल प्रदेश नंबर एक पे आता है, मिजोरम नंबर टू पे आता है, मेघालय नंबर तीन पर आता है। मतलब आपको यहाँ पे ये समझ आया कि जो सर्वाधिक शिशु लिंग अनुपात वाला राज्य है वो कौन सा है, अरुणाचल प्रदेश। आई होप आपको ये चीज़ क्लियर हो गई। उसके बाद अगर हम बात करें न्यूनतम शिशु लिंग अनुपात वाले जो टॉप तीन राज्य हैं बढ़ते हुए क्रम में, हरियाणा नंबर एक पे, पंजाब नंबर टू पे, जम्मू कश्मीर नंबर तीन पर, ठीक है। मतलब न्यूनतम शिशु लिंग अनुपात वाला जो राज्य है वो कौन सा है, वो हरियाणा है। कितना है, एट थर्टी फोर। अब ना हम आगे देख लेते हैं शिशु लिंग अनुपात में ही सर्वाधिक शिशु लिंग अनुपात वाला जो केंद्र शासित प्रदेश है वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, 968। आई होप आपको ये चीज़ क्लियर हो गई। उसके बाद न्यूनतम शिशु लिंग अनुपात वाला जो केंद्र शासित प्रदेश है वो दिल्ली है, 871। ये दोनों पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं। और फ्रेंड्स हम भारत की जनगणना में अनुसूचित जाति देखने वाले हैं, यानी कि ऐसी जनसंख्या के बारे में देखने वाले हैं जिसको कि शेड्यूल कास्ट भी कहा जाता है। इसमें से भी एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। तो देखिए सर्वाधिक जनसंख्या, सर्वाधिक अनुसूचित जाति यानी कि ऐसी जनसंख्या वाले जो टॉप तीन राज्य हैं ना, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और बिहार है। मतलब यहाँ पे आपको ये पता लगा कि सर्वाधिक अनुसूचित जाति किस की जनसंख्या कहाँ पर है, उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। ये तो आपको पता लग गया। इसके बाद आगे हम देखते हैं सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या प्रतिशत वाले टॉप तीन राज्य देखते हैं। तो पंजाब 31.9% के साथ नंबर एक पे है, हिमाचल प्रदेश नंबर टू पे और पश्चिम बंगाल नंबर तीन पे। तो अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या प्रतिशत वाला राज्य कौन सा है नंबर एक पे, तो पंजाब होगा, और जनसंख्या वाला कौन सा है, उत्तर प्रदेश। दोनों पॉइंट्स आपने ध्यान से समझने हैं, कंफ्यूज नहीं होना अपने दोनों में। उसके बाद है सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जो केंद्र शासित प्रदेश है वो दिल्ली है, और इसी के साथ सर्वाधिक अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जो केंद्र शासित प्रदेश है वो चंडीगढ़ है। ये दोनों पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं। और इसी के साथ आपको बताना चाहता हूँ नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कोई भी अनुसूचित जाति निवास नहीं करती है। तो आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि वह कौन से राज्य केंद्र शासित प्रदेश हैं जहाँ पे कोई भी अनुसूचित जाति नहीं है, यानी कि शेड्यूल कास्ट नहीं है, तो नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में।
अब हम देख लेते हैं अनुसूचित जनजाति के बारे में, शेड्यूल्ड ट्राइब के बारे में, यानी कि एसटी जनसंख्या के बारे में। तो देखिए सबसे पहले हमारा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है सर्वाधिक अनुसूचित अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी जनसंख्या वाले जो टॉप तीन राज्य हैं वो है मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और उड़ीसा। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला जो राज्य है वो कौन सा है, तो वो है हमारा मध्य प्रदेश। इसी के साथ आगे हम समझें सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या प्रतिशत वाले जो टॉप तीन राज्य हैं वो कौन से हैं, ठीक है। तो वो है मिजोरम 94.4 परसेंट के साथ, फिर नागालैंड, फिर मेघालय। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या प्रतिशत वाला राज्य कौन सा है, मिजोरम है, ठीक है। और सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है, तो मध्य प्रदेश। अगर प्रतिशत आ जाता है ना तो उसका आंसर चेंज हो जाएगा, फिर मिजोरम हो जाएगा, ठीक है। I hope ये दोनों चीज़ें आपको समझ आ गई। अब हम देख लेते हैं सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला जो केंद्र शासित प्रदेश है दादरा नगर हवेली है, लेकिन सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जो केंद्र शासित प्रदेश है वो लक्षद्वीप है। हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, चंडीगढ़ एवं पुडुचेरी में कोई भी अनुसूचित जनजाति निवास नहीं करती है। आगे हम देख लेते हैं साक्षरता दर, ठीक है। और साक्षरता दर पढ़ने के बाद ना फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ना हम ना MCQ लगाएंगे, ठीक है। जितने भी क्वेश्चन अब तक एग्जाम में आए हैं ना वो हम पढ़ने वाले हैं, तो बस थोड़ा सा पेशेंस आप और रखिए, हमारे क्वेश्चन स्टार्ट होने वाले हैं, ठीक है। लेकिन आपको जो मैंने थ्योरी पढ़ाया है ना ये, इससे आपके सारे कंसेप्ट क्लियर होंगे, बिल्कुल ऑर्डर वाइज हम पढ़ रहे हैं, रैंडम नहीं पढ़ रहे, ठीक है। साक्षरता दर को हम लिटरेसी रेट भी बोलते हैं। सबसे पहले हम डेफिनेशन देखते हैं कि साक्षरता दर की क्या होती है, क्योंकि एग्जाम में पूछी जाती है। भारत में वास्तविक साक्षरता दर सात वर्ष या उससे अधिक आयु के साक्षर व्यक्तियों की कुल संख्या को सात और उससे अधिक आयु कुल जनसंख्या में से विभाजित करके सौ से गुना करके मानी जाती है। मतलब आपको यहाँ पे ये पता लग गया कि साक्षरता दर को कैसे फाइंड किया जाता है। भारत में वास्तविक साक्षरता दर सात वर्ष या उससे अधिक आयु के साक्षर व्यक्तियों की जो कुल संख्या है, ठीक है, को जब हम डिवाइड करेंगे किससे, सात और उससे अधिक आयु की कुल जनसंख्या से, ठीक है, और सबको सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास साक्षरता दर आ जाएगी। अब देखिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता दर कितनी है, 74.04%, ये आपको याद रखना है। और जो पुरुषों की साक्षरता दर है वो है 82.14%, महिलाओं की है 65.46%। और ये तो आपको पता लग गया कि भारत की कितनी है, 74.04% पुरुषों की यानी कि मेल की 82.14%, महिलाओं की 65.46%। इनका ना डिफरेंस पूछा जाता है पुरुषों और महिलाओं का एग्जाम है, तो भी मैंने यहाँ पे लिख दिया 16.8%। आई होप आपको ये चीज़ भी क्लियर हो गई। अब हम राज्यों के बारे में जान लेते हैं, राज्यों की हम साक्षरता दर पढ़ेंगे। तो सर्वाधिक साक्षरता प्रतिशत वाले जो टॉप तीन राज्य हैं वो कौन कौन से हैं। केरल नंबर एक पे आता है, ठीक है, मिजोरम नंबर टू पे आता है, गोवा नंबर तीन पर आता है। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए सर्वाधिक साक्षर राज्य कौन सा है हमारे देश का, तो केरल इसका आंसर होगा, ठीक है। डबल स्टार मार्क कर लीजिए, एग्जाम में आपको इसमें से डायरेक्टली क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है।
नेक्स्ट जो हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि न्यूनतम साक्षरता प्रतिशत वाले टॉप तीन राज्य हैं, ठीक है। तो बिहार में ना साक्षरता सबसे कम है, कितना है? 61.8 परसेंट। इसके बाद अरुणाचल प्रदेश आता है 65.4 परसेंट के साथ, फिर इसके पीछे आता है 66.1 परसेंट के साथ राजस्थान, ठीक है। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए बताओ बिहार का, सॉरी भारत का सबसे न्यूनतम साक्षर राज्य कौन सा है, तो आप क्या आंसर करोगे? आप आंसर करोगे बिहार। आगे जो हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाले टॉप तीन राज्य, मतलब पुरुषों की साक्षरता सबसे ज़्यादा किस राज्य में है, तो केरल में ही है, कितनी है? 96.1 परसेंट। इसके पीछे फिर आता है मिजोरम 93.3 परसेंट के साथ, गोवा 92.6 परसेंट के साथ, ठीक है। मतलब कोई भी एग्जाम हो ना फ्रेंड, देखो स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आए तो मैं आपको बता रहा हूँ कि सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जो राज्य है केरल है, लेकिन अगर कभी आपको ऑर्डर पूछ लें, क्योंकि ऑर्डर भी तो पूछा जाता है एग्जाम में, इसलिए मैं आपको टॉप तीन भी साथ साथ में बता रहा हूँ, आप नोट्स लिखिए, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपके एग्जाम में। आगे जो हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है, देखिए न्यूनतम साक्षरता वाले टॉप तीन राज्य, ठीक है, पुरुष पुरुष साक्षरता वाले टॉप तीन राज्य कौन से हैं? बिहार, अरुणाचल प्रदेश और आंध्र प्रदेश। मतलब कि सबसे ज़्यादा जो पुरुष की साक्षरता कम है वो है बिहार, ठीक है। आगे हम देखते हैं राज्यों में ही सर्वाधिक महिला साक्षरता वाले टॉप तीन राज्य हैं। तो देखिए सर्वाधिक जो महिला साक्षरता है वो किसमें है? केरल में है, 92.1 परसेंट वन परसेंट के साथ, मतलब केरल सब में आगे है, ठीक है। मिजोरम इसके बाद आता है 89.3 के साथ, गोवा 84.7 परसेंट के साथ। इसी के साथ जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है न्यूनतम महिला साक्षरता वाले टॉप तीन राज्य हैं। तो बिहार में ही, बिहार में है सबसे कम महिलाओं की साक्षरता, नंबर वन पे बिहार आ जाता है, राजस्थान नंबर टू पे, झारखंड नंबर तीन पर। अब हम बात करेंगे साक्षरता दर केंद्र शासित प्रदेश की, यानी कि यूनियन टेरिटरीज़ की। तो सर्वाधिक साक्षरता प्रतिशत वाला जो केंद्र शासित प्रदेश है वो है लक्षद्वीप। मतलब कि लक्षद्वीप ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जहाँ की साक्षरता सबसे ज़्यादा है, 91.8 परसेंट है। इसी के साथ अगर हम बात करते हैं न्यूनतम साक्षरता प्रतिशत वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, दादरा एवं नगर हवेली six seventy six point two percent है यहाँ पे। इसी के साथ सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जो केंद्र शासित प्रदेश है, महिलाओं की बात हो रही है तो वो है कौन सा, लक्षद्वीप। और न्यूनतम महिला साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश है दादरा एवं नगर हवेली sixty four point three percent के साथ। अब हम जिले की बात कर लेते हैं, जिला वाला काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो सर्वाधिक साक्षरता प्रतिशत वाला जिला जनगणना 2011 के मुताबिक कौन सा है, मिजोरम का सेरछिप। सेरछिप जिला सबसे साक्षर जिला है मिजोरम का है ये, जिसकी औसत साक्षरता 98.23 परसेंट थी। इसी के साथ जो मध्य प्रदेश का अली अलीराजपुर है, ये भारत का सबसे कम साक्षर जिला है। ये दोनों पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं, दोनों एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं। तो फ्रेंड्स ये हमारा थ्योरी वाला पार्ट कंप्लीट हुआ। अब हम ना हंड्रेड MCQ लगाने वाले हैं, जो कि वही क्वेश्चन है जो एग्जामों में बार बार पूछे जाते हैं। देखो फ्रेंड्स मेरी वीडियो थोड़ी सी लंबी इसलिए थी क्योंकि मैं आपको कंप्लीट पढ़ा रहा हूँ, एक भी क्वेश्चन आपका छूटे ना। अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कॉन्टेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कॉमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। और फ्रेंड इसी के साथ आपको बताना चाहता हूँ मैं, अगर आपको डेली Current Affairs पढ़ना है उसके लिए हमारा अलग से चैनल है Current Affairs बाय रवि, ठीक है, Current Affairs by Ravi YouTube channel. इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और इसके साथ दूसरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके लिए ये है कि हमारा जो eBook का वेबसाइट है वो है W W W dot Ravi books P D F dot com, Ravi books P D F dot com. यहाँ पे जाके आप हमारी हर सब्जेक्ट की eBOOK बाय कर सकते हो। इवन जो हमारी ग्यारह हज़ार जी के जी एस की eBOOK है वो भी आपको यहीं पे मिल जाएगी। कम टाइम में आप किसी भी exam की तैयारी कर सकते हो हमारी eBOOK के द्वारा। बेस्ट क्वालिटी का मैंने कंटेंट रखा है आप सभी के लिए, ठीक है। यहाँ पे आपको हमारी current affairs, polity, history, all subject की eBOOK मिल जाती है। और अगर आपको ना जी के जी एस का प्रैक्टिस सेट लगाना है हर exam के लिए तो मोबाइल एप्लीकेशन है Ravi Study GK, इसे आप इंस्टॉल कर लीजिए अपने फ़ोन में। आप मॉक टेस्ट लगा सकते हो, टेस्ट सीरीज़ लगा सकते हो हर exam के लिए, मतलब बिल्कुल डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ हमने आपके लिए टेस्ट सीरीज़ डिज़ाइन किया हुआ है। Ravi Study GK ऐप को आप इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम क्वेश्चन स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। हंड्रेड क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं, सभी क्वेश्चन exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं पहले क्वेश्चन से। हमारा पहला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में कितने ज़िले शामिल हैं? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 640 ज़िले शामिल हैं भारत में 2011 की जनगणना के अनुसार। exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं। सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? महाराष्ट्र का थाने है। और न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य जिला कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश का दिबांग वैली है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में निम्नलिखित राज्य में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बिहार। बिहार जो है ये 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है। जनसंख्या घनत्व का मतलब होता है प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या। 2011 की जनगणना के मुताबिक भारत का जनसंख्या घनत्व 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर था। वहीं बिहार का जनसंख्या घनत्व 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर था। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार प्रतिशत में भारत की साक्षरता दर क्या थी? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी 74.04%। 2011 की जनगणना के अनुसार प्रतिशत में भारत की साक्षरता दर 74.04% थी। 2011 की जनगणना के परिणामों से पता चलता है कि देश में साक्षरता में वृद्धि हुई है। देश में साक्षरता दर 74.04 पर, पर, फोर परसेंट है। पुरुषों के लिए 82.14% और महिलाओं के लिए 65.46% है। साक्षरता हम कैसे निकालते हैं? साक्षरों की संख्या डिवाइड करेंगे हम सेवन सात सेवन प्लस आयु वाले की संख्या से और मल्टीप्लाई जब हंड्रेड से करेंगे तो हमारे पास साक्षरता आ जाएगा, ठीक है। ये फॉर्मूला exam में कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट है, जनगणना कितने वर्ष में एक बार की जाती है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, दस वर्ष में एक बार की जाती है जनगणना।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य की जनसंख्या सबसे कम है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सिक्किम। देखो फ्रेंड्स, मैंने आपको ऊपर थ्योरी से समझा दिया, ठीक है। अब आपको ना क्वेश्चन के जो आंसर्स हैं ना कितने ईजिली पता लग रहे होंगे, ठीक है। इसलिए फ्रेंड्स मैं बिल्कुल ऑर्डर वाइज आपको समझाता हूँ। अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और ये जो हमारा चैनल है Ravi Study GK, जिसका पुराना नाम Ravi study I Q G K हुआ करता था, ठीक है, इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा प्रदेश है जिसकी जनसंख्या वृद्धि दर जनगणना 2011 के अनुसार नकारात्मक रही है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नागालैंड। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, नागालैंड 2011 के अनुसार, जनगणना 2011 के अनुसार नागालैंड की जनसंख्या वृद्धि minus zero point five eight percent रही है। अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार किस राज्य की दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर सबसे अधिक रही है? राइट आंसर हो जाएगा option A Meghalaya. Important point से हम समझें इस क्वेश्चन को, जनगणना 2011 के अनुसार मेघालय की जो जनसंख्या वृद्धि दर है वो 27.95% राज्यों में सबसे अधिक रही है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है। अगला क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में अधिकतम अनुसूचित जाति यानी कि एससी आबादी है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, भारत में सबसे अधिक अनुसूचित जाति यानी कि एससी जनसंख्या वाला जो राज्य है ये उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश में भारत की एससी आबादी का 16.6% है। उत्तर प्रदेश की twenty point six, twenty point six nine percent आबादी एससी है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में सबसे कम शहरी आबादी वाला राज्य कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सिक्किम। सिक्किम जो है ये भारत में सबसे कम शहरी आबादी वाला राज्य है 2011 की जनगणना के अनुसार। 2011 की जनगणना के अनुसार शहरीकरण को हम समझते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार शहरीकरण का स्तर 2001 की जनगणना में 27.81% से बढ़कर 2011 की जनगणना में 31.16% हो गया है, जबकि ग्रामीण आबादी का अनुपात 72.19% से घटकर 68.84% हो गया है। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार ग्रामीण भारत में लिंग अनुपात क्या है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 949। ये आपको ध्यान रखना है। 2011 की जनगणना के अनुसार ग्रामीण भारत में जो लिंग अनुपात है वो है 949। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, 2011 की जनगणना के अनुसार ग्रामीणों का लिंग का लिंग अनुपात 949 और शहरों में कितना है 929। अगला क्वेश्चन है हमारा, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न में से कौन सी भारत की सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा है? राइट आंसर हो जाएगा option A Hindi. Important point से अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, 2011 की जनगणना के अनुसार 43.63% भारतीय अपनी मातृभाषा के रूप में हिंदी बोलते हैं। बंगाली eight point eight point zero three प्रतिशत बोलने वालों के साथ दूसरे स्थान पे है। बंगाली के बाद आता है मराठी 6.86% के साथ।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, जनगणना 2011 के अनुसार किस संघ शासित प्रदेश की जनसंख्या वृद्धि दर सबसे कम है? राइट आंसर हो जाएगा option A Lakshadweep. Important points हम समझते हैं। लक्षद्वीप की जनसंख्या वृद्धि दर सभी संघ शासित प्रदेशों में सबसे कम 6.30 परसेंट है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार किस उम्र और उससे अधिक आयु के व्यक्ति जो किसी भी भाषा को समझ के साथ पढ़ और लिख सकता है को साक्षर माना जाता है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी सात, सात वर्ष, ठीक है। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में मुसलमान लोगों की कुल प्रतिशत कितनी है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 14.2 परसेंट मुस्लिम है इंडिया में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में किस राज्य में स्त्री और पुरुष साक्षरता में सबसे अधिक अंतर है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राजस्थान में। डिटेल में अगर आपको इस क्वेश्चन समझाऊं तो मैं आपको बताना चाहता हूं, पुरुष साक्षरता कितनी है राजस्थान में? 79.2 परसेंट, महिला साक्षरता है 52.1 परसेंट। हमसे अंतर पूछा गया था कितना है, 27.1 परसेंट, जो कि सबसे ज़्यादा है राजस्थान में। एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। नेक्स्ट है, लिंग अनुपात का परिकलन कैसे किया जाता है? ये क्वेश्चन भी प्रीवियस ईयर का है, काफ़ी बार पूछा गया है। आंसर हो जाता है ऑप्शन डी, देश में प्रति 1000 पुरुष पर महिलाओं की संख्या। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के आंकड़ों के अनुसार निम्न में से किस केंद्र शासित प्रदेश में महिला जनसंख्या पुरुष जनसंख्या से अधिक है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पुडुचेरी। ये आपको ध्यान रखना है, 2011 की जनगणना के आंकड़ों के अनुसार पुडुचेरी केंद्र शासित प्रदेश में महिला जनसंख्या पुरुष जनसंख्या से अधिक है। केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी का जो उच्चतम लिंग अनुपात है वो है 1037 महिला है 1000 पुरुषों के पीछे, जो कि सबसे ज़्यादा है और एग्जाम में कई बार पूछा गया ये क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी लक्षद्वीप। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? लक्षद्वीप है। लक्षद्वीप भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है जिसका क्षेत्रफल है 32 वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा जिला भारत का सबसे अधिक साक्षर जिला है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सैरछिप। 2011 की जनगणना के अनुसार जो सैरछिप जिला है ये सबसे अधिक साक्षर जिला है। ये आपको ध्यान रखना है। सात वर्ष या उससे अधिक आयु का व्यक्ति जो किसी भी भाषा में समझ के साथ पढ़ और लिख सकता है साक्षर माना जाता है। 2011 की जनगणना के अनुसार सैरछिप भारत का सबसे अधिक साक्षर जिला था। सैरछिप भारत के मिजोरम राज्य का एक शहर है।
नेक्स्ट है 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में साक्षरता दर 90 प्रतिशत से अधिक है? राइट आंसर हो जाएगा option B, Mizoram. Important point से हम इस क्वेश्चन को समझते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार मिजोरम राज्य की साक्षरता दर 91.3 परसेंट है। मिजोरम में पुरुष साक्षरता 93.35 परसेंट है, महिला साक्षरता 89.27 परसेंट है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में केरल की साक्षरता दर सबसे अधिक 94 परसेंट है। टॉप तीन देख लेते हैं, केरल नंबर वन पे, लक्षद्वीप नंबर टू पे, मिजोरम नंबर तीन पे है। तो यहाँ पे आपको ये पता लगा कि 90 परसेंट से, से जो अधिक साक्षरता है ना वो किसकी है, मिजोरम की है। और इसी के साथ मैंने आपको ये भी बता दिया कि टॉप तीन कौन कौन से हैं। केरल 94.2 परसेंट है जो भी जो कि 90 परसेंट से प्लस है। लक्षद्वीप 91.85 परसेंट है, दूसरे नंबर पे है, इसका भी 90 परसेंट से ज़्यादा साक्षरता है। मिजोरम तीसरे नंबर पे आता है। आई होप आपको ये पॉइंट भी बहुत अच्छे से क्लियर हो गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। भारत में वार्षिक वृद्धि दर प्रतिशत जनसंख्या धीरे धीरे वर्ष डैश में घटने लगी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1981। भारत में जो वार्षिक वृद्धि दर है प्रतिशत जनसंख्या धीरे धीरे वर्ष 1981 में घटने लगी। नेक्स्ट है 2011 की जनसंख्या के जनगणना के अनुसार बाल लिंग अनुपात प्रति 1000 पुरुषों पर कितनी स्त्रियां थीं? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 919। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं। जीरो से छः आयु समूह में महिलाओं और पुरुष के अनुपात को बाल लिंग अनुपात के रूप में जाना जाता है। 2001 की जनगणना में भारत का जो बाल लिंग अनुपात था 927 था, लेकिन 2011 की जनगणना में यह घटकर 919 रह गया। अगर हम बात करें शिशु लिंग अनुपात का फॉर्मूला क्या होता है, बालिकाओं की संख्या 0 से 6 वर्ष को हम डिवाइड करेंगे बालकों की संख्या 0 से 6 वर्ष को और मल्टीप्लाई करेंगे हज़ार से, तो हमारे पास शिशु लिंग अनुपात आ जाता है। अगला क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत के टॉप तीन राज्य कौन से हैं? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। मतलब नंबर एक पे राजस्थान है, नंबर टू पे मध्य प्रदेश, नंबर तीन पे महाराष्ट्र। नेक्स्ट है, जनसंख्या की दृष्टि से भारत के टॉप तीन राज्य कौन से हैं? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी उत्तर पर उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार। मतलब कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या किसकी है? उत्तर प्रदेश की, फिर महाराष्ट्र की, फिर बिहार की। अगला क्वेश्चन, 2011 में घोषित जनगणना के आंकड़ों के अनुसार अभी तक गांव में रहने वाले भारतीयों का प्रतिशत क्या है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी 68.8 परसेंट है। ये आपको ध्यान रखना है। मैंने यहाँ पे आपको ये बताया कि 2011 में घोषित जनगणना के आंकड़ों के अनुसार अभी तक गांव में रहने वालों भारतीयों का प्रतिशत है 68.8 परसेंट। इसी के साथ अगर हम बात करें शहर में कितने रहते हैं, 31.2 परसेंट। और इसी के साथ अगर हम बात करें जो एन ग्रामीण क्षेत्र में कितने लोग रहते हैं? 2.1 परसेंट और एनसीआर शहर में कितने रहते हैं? 7.6 परसेंट। ये डाटा भी आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न में से किस राज्य में ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों में सबसे कम बाल लिंग अनुपात है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी हरियाणा। 2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा में ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों में सबसे कम बाल लिंग अनुपात है। भारत में बाल लिंग अनुपात को एक मानव जनसंख्या में जीरो से छः वर्ष की आयु में प्रति हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या के रूप में परिभाषित किया जाता है। हरियाणा का जो बाल लिंग अनुपात है वो 834 है। अगला क्वेश्चन है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की पुरुष और महिला साक्षरता दर कितनी है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 82.1 परसेंट पुरुषों की और 65.46 परसेंट महिलाओं की। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का लिंग अनुपात कितना है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए प्रति 1000 पुरुषों पर 943 महिलाएँ। आपको बताना चाहता हूँ 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का लिंग अनुपात कितना है? प्रति 1000 पुरुषों पर 943 महिलाएँ। नेक्स्ट है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार भारत में अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 8.6 परसेंट। ये आपको ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से अगर हम समझें 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में अनुसूचित जनजातियों की जो संख्या है वो कितनी है? भारत की कुल जनसंख्या का 8.6 परसेंट और उनकी संख्या कितनी है? दस करोड़ बयालीस lakh eighty one thousand thirty four. और अनुसूचित जातियों की संख्या कितनी है? वो है बीस करोड़ तेरह लाख अठहत्तर हज़ार छियासी, जो कि है सिक्सटीन पॉइंट सिक्स परसेंट। नेक्स्ट है, भारत की जनगणना के कोडिंग सम्मेलन के अनुसार राज्य कोड दिखाने के लिए कितने अंकों के कोड का उपयोग किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दो। नेक्स्ट है 2011 की जनगणना के अनुसार प्रतिशत में पुरुषों की साक्षरता दर क्या थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 82.14 परसेंट। 2011 की जनगणना के अनुसार प्रतिशत में पुरुषों की जो साक्षरता दर थी वो थी 82.14 परसेंट। भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में पुरुष और महिला साक्षरता दर के बीच अंतर कितना है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी 16.68 परसेंट। भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में पुरुष और महिला साक्षरता दर के बीच जो अंतर है 16.68 परसेंट है। पुरुषों की साक्षरता दर 82.14 परसेंट है और महिलाओं की है 65.46 परसेंट।
नेक्स्ट है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार निम्न में से किस शहर में सबसे अधिक जनसंख्या दर्ज की गई है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, मुंबई और दिल्ली। सबसे अधिक जनसंख्या वाले जो टॉप तीन महानगर हैं वो हम देख लेते हैं। मुंबई नंबर वन पे आता है, दिल्ली नंबर टू पे आता है, कोलकाता नंबर तीन पर आता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से भारत के किस केंद्र शासित प्रदेश में न्यूनतम लिंग अनुपात पाया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, दमन और दीव। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस में प्रति 100 बालिकाओं की संख्या पर बालकों की संख्या सर्वाधिक है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अरुणाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में लगभग कितने प्रतिशत घरों में अभी भी खाना पकाने के लिए जलाऊ लकड़ी का उपयोग किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 50 प्रतिशत। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन भारत में सबसे बड़ा धार्मिक अल्पसंख्यक समुदाय है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, मुस्लिम। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, देश की आबादी का लगभग 14.2 परसेंट मुस्लिम धर्म के लोग रहते हैं। नेक्स्ट है, भारत 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में कितने 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहर थे? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 53। ये आपको ध्यान रखना है। डिटेल में अगर हम समझें, 2011 की जनगणना के अनुसार गोवा सबसे अधिक शहरीकृत राज्य है, जिसकी 62.17 परसेंट जनसंख्या शहरी क्षेत्रों में रहती है। नेक्स्ट है, किस वर्ष की जनगणना को महान विभाजक वर्ष यानी कि ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड कहा जाता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 1921 को। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, 1911 से 1921 के दौरान भारत में जनसंख्या की जो दशकीय वृद्धि है ऋणात्मक रही है, minus zero point three one percent, ठीक है। और ये भारत की जनगणना के इतिहास में पहली बार हुआ, जिस कारण 1981 को महान विभाजक वर्ष यानी कि ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड कहा जाता है। क्वेश्चन को आप मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा गया है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना 1951 में हुई थी, उस समय जनगणना आयुक्त कौन थे? राइट आंसर हो जाएगा option C R A Gopal Swami. स्वतंत्र भारत की जो पहली जनगणना थी 1951 में हुई थी और जनगणना आयुक्त कौन थे? आर ए गोपाल स्वामी थे। स्वतंत्र भारत की जो पहली जनगणना है 1951 में हुई थी, जो इसकी सतत श्रृंखला में सातवीं जनगणना थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा मंत्रालय देश में जनगणना कार्य का संचालन करता है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी गृह मंत्रालय। ये आपको ध्यान रखना है।
डिटेल में अगर हम समझें, भारत में जो गृह मंत्रालय होता है भारत में जनगणना कार्यों की देखरेख करता है। जनगणना गृह मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण के तहत भारत के रजिस्ट्रार जनरल और जनगणना आयुक्त द्वारा आयोजित की जाती है। नेक्स्ट है, जनगणना वर्ष 2011 में भारत की कुल जनसंख्या 121 करोड़ में नगरीकरण का स्तर क्या था? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी 31.15 परसेंट। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार हिंदी ने लगभग डैश लोगों द्वारा बोली जाने वाली प्रमुख भाषा के रूप में अपना स्थान बरकरार रखा। राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी, राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी 43.63% के साथ पहले स्थान अपना बरकरार रखा। अगला क्वेश्चन, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार हिंदी के बाद निम्नलिखित में से कौन सी भाषा भारत में सबसे अधिक लोगों द्वारा बोली जाती है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बंगाली। भारत की जनगणना 2011 के अनुसार हिंदी के बाद निम्नलिखित में से कौन सी भाषा भारत में सबसे अधिक बोली जाती है? बंगाली। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश के भौगोलिक क्षेत्र का कितने प्रतिशत वन क्षेत्र है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 30.72%। नेक्स्ट है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों की संख्या निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे अधिक है? राइट आंसर हो जाएगा option D Uttar Pradesh. Next है, 2011 की जनगणना की अंतिम जनसंख्या योग के अनुसार भारत में देश की कुल बाल जनसंख्या में ग्रामीण बाल जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 74.05%। ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य ने जनसंख्या में सबसे ज़्यादा वृद्धि प्रतिशत दर्ज किया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बिहार। अगला क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस शहर की जनसंख्या सबसे अधिक थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मुंबई। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार विश्व की कुल जनसंख्या में भारत की भागीदारी कितनी है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 17.7%। 2011 की जनगणना के अनुसार विश्व की कुल जनसंख्या में भारत की जो भागीदारी है 17.7% है। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार 2001 से 2011 तक भारत की जनसंख्या में वार्षिक वृद्धि दर कितनी है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1.64%। अगला क्वेश्चन, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार हिंदी के बाद निम्नलिखित में से कौन सी भाषा भारत में सबसे अधिक लोगों द्वारा बोली जाती है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बंगाली।
नेक्स्ट है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में ग्रामीण क्षेत्रों में सबसे अधिक लिंग अनुपात है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, केरल में। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत की जनगणना में उस व्यक्ति को मुख्य कर्मचारी माना जाता है जो वर्ष में डैश से अधिक दिन कार्य करता है। राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी 183, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार 41% से अधिक घरों द्वारा पेयजल का सबसे लोकप्रिय स्रोत क्या था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हैंडपंप या बोल सकते हो ट्यूबवेल। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, 2011 की जनगणना ने भारत की कामकाजी आबादी को चार प्रमुख श्रेणियों में विभाजित किया, निम्नलिखित में से कौन सा उसमें से एक नहीं है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी घरेलू श्रमिक। तो अगर हम इसको डिटेल में समझें तो भारतीय जनगणना में श्रमिकों की संख्या को निम्नलिखित श्रेणियों में विभाजित किया गया है। चार कौन से हैं? खेतीहर कृषि, दूसरे मजदूर, तीसरे हैं घरेलू औद्योगिक श्रमिक और चौथे हैं अन्य श्रमिक। नेक्स्ट है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से किस भाषा में नकारात्मक दशक विकास दर दर था? यानी कि भारत की जनगणना 2011 के अनुसार किस भाषा में नकारात्मक दशक विकास दर था? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी उर्दू। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, 2011 की भाषा जनगणना के आंकड़ों के अनुसार दो अनुसूचित भाषाओं उर्दू और कोंकणी में पूर्ण संख्या में गिरावट देखी गई। भारत में उर्दू बोलने वालों की संख्या पाँच करोड़ सतहत्तर लाख दो हज़ार छः सौ इकतीस है, जो 2001 के बाद से लगभग एक दशमलव पाँच प्रतिशत कम है। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सबसे अधिक शहरीकृत राज्य कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी गोवा राज्य सबसे अधिक शहरीकृत राज्य है भारत का 2011 की जनगणना के अनुसार। आगे अगर हम समझें, 2011 की जनगणना के अनुसार गोवा सबसे अधिक शहरीकृत राज्य है, जिसकी 62.17% जनसंख्या जो है ये शहरी क्षेत्रों में रहती है। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक दशकीय जनसंख्या वृद्धि वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी दादरा एवं नगर हवेली। डिटेल में अगर हम समझें, 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक दशकीय जनसंख्या वृद्धि वाला केंद्र शासित प्रदेश दादरा एवं नगर हवेली है एवं न्यूनतम दशकीय वृद्धि वाला केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप है। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में गाँवों की संख्या के बीच किसके बीच स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का छः लाख चालीस हज़ार से छः लाख पचास हज़ार के बीच।
डिटेल में अगर हम समझें 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में गाँव की संख्या छः लाख चालीस हज़ार और छः लाख पचास हज़ार के बीच है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में 640 ज़िले हैं, 5924 उप उप जिले हैं, सत्तावन सौ सड़सठ तहसीलें हैं, सात हज़ार नौ सौ पैंतीस कस्बे हैं और छः लाख उनचास हज़ार चार सौ इक्यासी गाँव हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली बार जनगणना किसके कार्यकाल में संपन्न हुई थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मेयो के कार्यकाल में। मेयो के कार्यकाल में पहली बार जो जनगणना है ये संपन्न हुई थी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या क्या है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 121.05 करोड़। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की आबादी अधिकतम है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे ज़्यादा आबादी किसकी है? उत्तर प्रदेश की। नेक्स्ट है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार भारत का जो जनसंख्या घनत्व है वो क्या था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 382। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या कितने प्रतिशत है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 31.2%। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में जो नगरीय जनसंख्या है वो है 31.2%। अगला क्वेश्चन, भारत में प्रभावित साक्षरता दर की गणना की जाती है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सात वर्ष की उम्र से ऊपर की जनसंख्या से। अगला क्वेश्चन, भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1872 में भारत में पहली बार जनगणना हुई थी। जनसंख्या के आकार की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सिक्किम राज्य। जनसंख्या के आकार की दृष्टि से जो भारत का सबसे छोटा राज्य है वो है सिक्किम। नेक्स्ट है, भारत की जनगणना 2011 स्वतंत्रता के बाद डैश राष्ट्रीय जनगणना थी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सातवीं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, अखिल भारतीय जनगणना का प्रथम प्रयास कब किया गया था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1872 में अखिल भारतीय जनगणना का प्रथम प्रयास किया गया था। अगला क्वेश्चन है हमारा, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में कोई भी अनुसूचित जाति निवास नहीं करती है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई उपयुक्त सभी, यानी कि नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कोई भी अनुसूचित जाति यानी कि शेड्यूल कास्ट जो है वो नहीं रहती है। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी की जनसंख्या शून्य है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन एफ उपयुक्त सभी, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली और पुडुचेरी। अगला क्वेश्चन, किस राज्य में अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी की जनसंख्या सर्वाधिक है? आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी मध्य प्रदेश में।
नेक्स्ट है 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम दशकीय जनसंख्या वृद्धि वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लक्षद्वीप। अगला क्वेश्चन 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य की जनसंख्या वृद्धि दर सर्वाधिक है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उत्तर प्रदेश। डिटेल में अगर हम समझें, सबसे अधिक जनसंख्या वृद्धि दर उत्तर प्रदेश में है, बीस दशमलव दो तीन प्रतिशत की है। अगला क्वेश्चन 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या भारत की जनसंख्या के कितने प्रतिशत है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 16.5 परसेंट। अगला क्वेश्चन 2011 में देश के निम्नलिखित राज्यों में किसमें साक्षरता दर सबसे कम थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बिहार में। अगला क्वेश्चन 2011 में देश के निम्नलिखित राज्यों में किसमें साक्षरता दर सबसे ज़्यादा थी? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, केरल में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन 2011 की जनगणना के अनुसार ग्रामीण जनसंख्या का सबसे अधिक अनुपात किस राज्य से है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, हिमाचल प्रदेश से। अगला क्वेश्चन, जनगणना 2011 के अनुसार देश में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दिल्ली। अगला क्वेश्चन है, भारत की जनसंख्या में ऋणात्मक वृद्धि दर किस दशक में दर्ज की गई थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 1911 से 1921 के बीच में ऋणात्मक वृद्धि दर्ज की गई थी। अगला क्वेश्चन, न्यूनतम स्त्री पुरुष अनुपात वाला भारतीय राज्य कौन सा है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, हरियाणा। न्यूनतम स्त्री पुरुष अनुपात वाला जो भारतीय राज्य है वो है हरियाणा। देखो फ्रेंड्स, हमारा मोबाइल एप्लीकेशन है Ravi Study GK, ठीक है, इसे आप जरूर इंस्टॉल कर लेना। यहाँ पे आप टेस्ट लगा सकते हो, ठीक है। हमने दस हज़ार जी के जी एस का जो मॉक टेस्ट है वो हमने बनाया है, प्रैक्टिस सेट, जिसमें कि सभी क्वेश्चन मतलब आप लगा लो बिल्कुल डिटेल फॉर्मेट में रखे गए हैं। ये दस हज़ार आप क्वेश्चन पढ़ लेते हो डिटेल के साथ, ये काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन में, क्योंकि एक क्वेश्चन में हमने चार से पाँच इंपॉर्टेंट पॉइंट भी रखे हैं और ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे अगर आप एग्जाम से पहले पढ़ लेते हो तो। अगला क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का दूसरा सर्वाधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, महाराष्ट्र। नेक्स्ट है, भारत में जनसंख्या घनत्व डैश है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, निरंतर बढ़ा है। भारत का जो जनसंख्या घनत्व है ना वो निरंतर बढ़ा है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 के अंतर्गत जनसंख्या में स्थिरता प्राप्त करने का लक्ष्य 2045 से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 2070।
नेक्स्ट है, आबादी की वृद्धि दर का तात्पर्य क्या है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जन्म और मृत्यु दरों के बीच अंतर। अगला क्वेश्चन, किस राज्य में महिला साक्षरता दर सबसे अधिक है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, केरल। केरल राज्य में महिला साक्षरता दर जो है ये सबसे अधिक है। अगला क्वेश्चन, भारत में जनसंख्या घनत्व की परिभाषा की जाती है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रति वर्ग किलोमीटर व्यक्तियों की संख्या के रूप में। प्रति वर्ग किलोमीटर व्यक्तियों की संख्या के रूप में भारत में जनसंख्या घनत्व की परिभाषा की जाती है। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में शहरों में रहने वाले लोगों की संख्या लगभग कितनी है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सैंतीस करोड़। नेक्स्ट है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में स्त्री साक्षरता की दृष्टि से केरल के बाद दूसरा स्थान किस राज्य का है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मिजोरम। अगला क्वेश्चन, जनगणना आकलन रिपोर्ट प्रदर्शित करती है कि भारत विश्व का सबसे युवा देश है। वर्ष 2020 में भारतीयों की औसत उम्र क्या होगी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उनतीस वर्ष। नेक्स्ट है, भारत में सबसे घनी आबादी वाला राज्य कौन सा है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बिहार जो है ये भारत में सबसे घनी आबादी वाला राज्य है। नेक्स्ट है, जनगणना 2011 के अनुसार देश का न्यूनतम साक्षर जिला अलीराजपुर किस राज्य में आता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मध्य प्रदेश में। अगला क्वेश्चन, भारत की जनगणना 2011 में जनगणना शहर के रूप में बस्ती पर विचार करने के लिए जनसंख्या घनत्व के संबंध में मानदंड क्या है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 400 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में निम्नलिखित राज्यों में से कौन से राज्य में सबसे कम नगरीकरण की प्रतिशत दर्ज किया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में जनजातीय जनसंख्या का उच्चतम प्रतिशत वाला राज्य या केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों, लक्षद्वीप और मिजोरम। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारतीय जनसंख्या में दशकीय वृद्धि कितनी है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 17.64%। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे अधिक बसे हुए गांव हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बिहार। अगला क्वेश्चन, भारत में जनगणना 2011 के अनुसार प्रवासी माने जाने वाले लोगों का प्रतिशत क्या है, अर्थात जो अब अपने पिछले निवास से अलग एक अन्य स्थान पर बस गए हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 37%।
नेक्स्ट है, भारत की जनगणना हमें डैश के संबंध में जानकारी प्रदान करती है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, आबादी। तो फ्रेंड्स, ये आपको मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और पूरा थ्योरी में भारत की जनगणना समझा दिया। आई होप आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। हमारा जो चैनल है ravi study GK, जिसका पुराना नाम ravi study iq gk था, इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने सभी स्टडी ग्रुप में, अपने फ्रेंड सर्कल में, ठीक है। अब फ्रेंड्स, आपके लिए दो क्वेश्चन का टेस्ट आ गया है, जिसका आंसर आप सभी ने मुझे कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार प्रतिशत में भारत की साक्षरता दर क्या थी? चार ऑप्शन है आपके पास। दूसरा क्वेश्चन है, जनगणना कितने वर्ष में एक बार की जाती है? चार ऑप्शन है आपके पास। दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो आपको कैसी लगी आपने मुझे अपना फीडबैक भी ज़रूर देना है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो कंटेंट बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि आप हमारी जो eBOOK की वेबसाइट है जिसका नाम है W W W dot Ravi books P D F dot com, इसको आप नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे आपको हमारी current affairs, polity, history, geography हर सब्जेक्ट की eBOOK मिल जाती है। हर एग्जाम के लिए बेस्ट कॉन्टेंट रखा गया है हमारी eBooks में, ठीक है। W W W dot Ravi books P D F dot com, ठीक है। और इसी के साथ फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पे हमारे आपको Current Affairs की, GK, GS, Polity, History हर सब्जेक्ट की बुक मिल जाती है, ठीक है। और इसी के साथ आपको एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ, mobile application Ravi study GK है, इसे भी आप इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे आपको हमारा जो Current Affairs पढ़ाते हैं ना हम डेली, उसका फ्री में आप टेस्ट भी यहाँ पे लगा सकते हो। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी है, ठीक है। बाकी इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये जो आपके सामने वेबसाइट आ रही है W W W dot Ravi books P D F dot com, यहाँ पे हमारी जो Current Affairs है जनवरी से अगस्त तक की, वो भी लॉन्च हो चुकी है। बाकी आपको कोई भी सब्जेक्ट की बुक चाहिए वहाँ पे आपको मिल जाएगी। लास्ट बताऊंगा कि मोबाइल एप्लीकेशन भी आप ज़रूर इंस्टॉल कर लेना, हमारा मोबाइल एप्लीकेशन है Ravi Study GK नाम से। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.